शहर के चुड़िया घर में शुक्रवाद सुभा एक बड़ा हाथ सा होते होते चल गया क्योंकि एक शराबी शराब की नशे में धुत्त होकर शेर के पिंजरे पे चड़ गया आपको बता दे कि मामला एंदॉर के चुड़िया घर का बताया जो रहा है जहाँ पर एक शक्स शुराब के नशे में बाख के पिंच्रे के उपर पिंच्रे के अंदर कूदने के लिए चड़ गया वह तो गनीमत रहें कि जू प्रभंदन की कर्मच्वारी ने सूच-बूच दिखाते हुए सही समय पर उसे देख लिया और पकड़ कर नीचे उतार लिया बाद में शक्स को पुलिस के हवाले कर दिया चुड़कार प्रभारी उत्तमयादों ने बताया कि सुबर चुड़या घर में काम करने वाले गार्ड और माली ने बाग के पिंचरे के पास एक व्यक्ति को संदिक्त हरकते करते देखा था वह पिंचरे पर चड़कर अंदर कूदने की कोशिश करने लगा तो कर्मच्वार्यों ने प्रभंधन को वायरलेस पर सूच न दी इसके बाद आनन फानन में उसे पकड़कर नीचे उतार गया जू प्रभंधन का कहना है कि युवक मांसिक रूप से बीमार दिख रहा था और परिवाज से परिशान होने की बात कह रहा था युवक का नाम विजोई धाला बताया गया है पकड़े जौने के बाद युवक बहकी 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 बाती कर रहा था युवक में ठाने में कहा कि घर की समस्या से परिशान हूँ एक बेटा है जो दस्वी में दो बार फैल हो गया है भटना के लिए मैं खुद जिम्मदार हूँ उसना पताया कि बिंजरी पर चड़ने में उसके कपड़े भी फट गया बाग उसकी तरफ काफी पास तक आ गया था पहले भी हो चुके हैं मामले गौत अलब है कि इंडरों चुड़िया घर में पहले भी ऐसा एक मामला हो चुका है एक युवक शेर के बाड़े में कूद गया था वहां अंदर तक चला गया था हाला कि उससे सरकुषल बाहर निकाल लिया गया इस सतारा एक बार बागहिन भी पिंजर से बाहर आ गय थी उस समय चुड़िया घर में अफरात अफरी का माहोल बन गया था